Tea time bulletin के प्रायोजक हैं Guru Nanak public school Sabha Guru Nanak girls PG college Guru Nanak public senior secondary school Hiran Magri sector चार और Guru Nanak public senior secondary school Shastri circle Udaipur.
नमस्कार, मैं हूँ माधुरी, आप देख रहे हैं news 91 Rajasthan. Tea time bulletin में आपका स्वागत है। प्रदेश और संभाग की ताज़ा तरीन खबरों के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएँ। चलिए खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले नजर डालते हैं अब तक की टॉप हेडलाइंस पर।
हेडलाइन के प्रायोजक हैं अलख नयन मंदिर, दक्षिणी राजस्थान का पहला फुली एक्रेडिटेड नेत्र चिकित्सालय Alakh Nayan eye hospital Alakh hills Pratap Nagar extension airport road Udaipur.
कश्मीर से छुट्टियाँ मनाकर घर लौट रहे पर्यटकों की कार का एक्सीडेंट, दो की मौत, पाँच घायल। चोरों ने फिर बनाया मंदिर को निशाना, चांदी का छत्र और नकदी लेकर हुए फरार। और नाबालिग छात्राओं से दुष्कर्म का आरोपी हेडमास्टर दो दिन के रिमांड पर, आरोपी ने पुलिस पूछताछ में किए चौंकाने वाले कई खुलासे। बुलेटिन की शुरुआत में बात करते हैं छुट्टियाँ मनाने के लिए कश्मीर गए हुए गुजराती पर्यटकों की कार अपने घर लौटते समय डिवाइडर से टकराने के चलते बुरी तरह क्षतिग्रस्त हो गई। कार में लगे एयरबैग खुलने के चलते ड्राइवर को मामूली चोटें आई है, जबकि इस दुर्घटना में दो लोगों की मौत हुई है और पाँच लोग गंभीर घायल हुए हैं, जिनके इलाज के लिए उदयपुर जिला चिकित्सालय में लाया गया। दुर्घटना उदयपुर के खेरोदा थाना क्षेत्र में हुई है। दुर्घटना में क्षतिग्रस्त टैक्सी कार अतिरगा को ड्राइवर चला रहा था। प्रथम दृष्टया ड्राइवर की गलती के चलते हादसा होना बताया जा रहा है। पुलिस से मिली जानकारी के अनुसार गर्मी की छुट्टियों में कश्मीर घूमने गए अहमदाबाद के पर्यटक जब बीते दिन अहमदाबाद लौट रहे थे, इसी दौरान उदयपुर से करीब 40 किलोमीटर दूर खेरोदा थाना क्षेत्र के हाईवे पर ड्राइवर की लापरवाही के चलते कार हादसे का शिकार हो गई। पर्यटक टैक्सी कार एर्टिगा में सवार थे। ड्राइवर तेज गति से कार चला रहा था। इसी दौरान ध्यान भटका और गाड़ी अनियंत्रित होकर डिवाइडर पर चढ़ गई। हादसा इतना भयंकर था कि 38 वर्षीय रोहित प्रजापति की मौके पर ही मौत हो गई। वहीं 31 वर्षीय काजल बेन ने भी अस्पताल ले जाते समय दम तोड़ दिया। दुर्घटना में घायल हुए पाँच घायलों का एमबी अस्पताल में इलाज किया जा रहा है। हादसे में ड्राइवर को मामूली चोटें हैं।
We are Central Academy. We are in four states in 30 cities with 68 schools and with 1,50,000 students. We are committed to imparting quality education, instilling patriotism and sanskaras in Centemians. Visit Central Academy Group of Schools, Udaipur.
आए दिन शहर के विभिन्न थाना क्षेत्रों से चोरी की वारदातें सामने आ रही है। चोरों में अब भगवान का भी डर नहीं बचा है। शायद इसीलिए चोर अब मंदिरों को भी निशाना बनाने से नहीं चूक रहे हैं। बीती देर रात सुखेर थाना क्षेत्र के रघुनाथपुरा इलाके में स्थित बालाजी मंदिर को चोरों ने अपना निशाना बनाया। चोरों ने मंदिर से चांदी का छत्र और दानपात्र नकदी चुराकर फरार हो गए। ये घटना मंदिर के बाहर सीसीटीवी कैमरे में कैद हुई है। सुखेर थाना क्षेत्र में स्थित बालाजी मंदिर को चोरों ने बनाया निशाना। चोरों ने मंदिर में चोरी करने से पहले वहां लगे सीसीटीवी को लकड़ी से ऊपर की ओर घुमा दिया और इसके बाद मंदिर में चोरी की। चोरी की वारदात करते हुए चांदी का छत्र चुरा लिया। इसके बाद मंदिर के दान पात्र का ताला तोड़कर उसमें भरी नकदी भी ले उड़े। उदयपुर जैसे शांत और सुंदर शहर में दिनों दिन आपराधिक गतिविधियां बढ़ने से आमजन भी चिंतित दिखाई दे रहा है। इस घटना की जानकारी सुबह पुजारी को लगने के बाद इसकी जानकारी सुखेर थाना पुलिस को दी गई। घटना की जानकारी मिलने के बाद सुखेर थाना पुलिस मौके पर पहुंची और मौका मुआयना करते हुए मामला दर्ज किया है। वहीं सीसीटीवी के आधार पर पुलिस चोरों की तलाश कर रही है। नाबालिग छात्राओं से दुष्कर्म का आरोपी हेडमास्टर की रिमांड अवधि पूरी होने पर सोमवार को कोर्ट में पेश किया। पुलिस ने न्यायालय से आरोपी का दो दिन का और रिमांड मांगा। रिमांड मिलने के बाद पुलिस आरोपी से गहनता से पूछताछ कर रही है। इस मामले में अब तक छह बच्चियों के बयान दर्ज हुए हैं, लेकिन पुलिस पूछताछ पूरी होने के बाद और भी मामले सामने आने की संभावना है। सरकारी स्कूल में नाबालिग बच्चियों से छेड़छाड़ और रेप के आरोप में गिरफ्तार हेडमास्टर ने पुलिस पूछताछ में चौंकाने वाले खुलासे किए। सूत्रों के मुताबिक dungarpur जिले के एक सरकारी स्कूल का प्रधानाध्यापक आरोपी हेडमास्टर मासूम बच्चियों से दुष्कर्म करने से पहले पोर्न मूवी देखता था। इसके बाद बच्चियों को बुलाता और उनके साथ अश्लील हरकतें करता था। बच्चियां इस बारे में किसी को बताए नहीं, इसके लिए उनको चॉकलेट और चिप्स का लालच देता था। अगर बच्चियां चॉकलेट और चिप्स से नहीं मानती तो उनको डराता धमकाता था। बच्चियों को अपने खाली घर में ले जाता था और बच्चियों को लाने और ले जाने के लिए वह स्कॉर्पियो का इस्तेमाल करता था। सरकारी स्कूल का हेडमास्टर होने के साथ ही गांव में भी वह लोगों की मदद करता रहता था, जिससे लोगों को उस पर कभी शक नहीं हो।
आजादी के 75 वर्ष पूरे करने के उपलक्ष्य में राजस्थान का नंबर वन अफोर्डेबल हाउसिंग खिताब हासिल करने वाला वैदेही प्रीमियम हाउसिंग लाया है एक महा ऑफर, जिसमें फ्लैट के साथ पाइए 125 यूनिट इलेक्ट्रिसिटी प्रति माह 20 सालों के लिए फ्री। स्क्रीन पर दिए गए नंबर्स पर संपर्क कीजिए। धन्यवाद।
विश्व पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में United Nation Office for Project Service द्वारा बड़गांव की लोसिंग ग्राम पंचायत के पीपड़ गाँव में पर्यावरण जागरूकता को लेकर एक कार्यक्रम आयोजित किया गया। इस कार्यक्रम में ग्रामीण महिलाओं ने रंगोली बनाकर पर्यावरण की महत्वता को समझा। इस दौरान उन्हें पानी की महत्वता बताते हुए पानी का दुरुपयोग रोकने के उपाय भी बताए गए। साथ ही सिंगल यूज प्लास्टिक से होने वाले दुष्परिणामों के बारे में भी बताया गया। वर्ल्ड एनवायरनमेंट डे की वेबसाइट के मुताबिक दुनिया में हर साल 40 करोड़ टन के प्लास्टिक का उत्पादन होता है, जिसमें से आधा ऐसा होता है जिसका केवल एक बार इस्तेमाल हो सकता है। बचे हुए प्लास्टिक में से भी 10 फीसदी से भी कम ही रिसाइकिल हो पाता है। अनुमान है कि करीब दो से ढाई करोड़ टन प्लास्टिक निचली जमीनों में भरा जा रहा है, जो महानगरों में पहुँच रहा है और उसे जलाकर हानिकारक धुआँ बनाकर वायुमंडल में पहुँचाया जा रहा है और यह सब मिलकर पृथ्वी के लिए एक बहुत बड़ा खतरा बन गया है। ऐसे में संयुक्त राष्ट्र द्वारा इस वर्ष बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन थीम घोषित की गई है। इसके तहत प्लास्टिक कचरे के निस्तारण के समाधान खोजने पर जोर दिया जा रहा है। इसी थीम पर ग्रामीण महिलाओं में रंगोली के माध्यम से जागरूकता फैलाई गई। कार्यक्रम में जिला समन्वयक इरम खान ने पर्यावरण में पानी की महत्वता पर प्रकाश डाला। कार्यक्रम में पीपड़ सरपंच, वार्ड पंच और आंगनवाड़ी कार्यकर्ता भी मौजूद थे।
यूनॉप्स द्वारा आज विश्व पर्यावरण दिवस के उपलक्ष्य में उदयपुर के बड़गांव ब्लॉक के लोसिंग ग्राम पंचायत के पीपड़ गाँव में ग्रामीण महिलाओं के साथ एक कार्यक्रम आयोजित किया गया, जिसमें पानी की उपयोगिता, पानी को कैसे सहज कर रखना है, पानी के दुरुपयोग से बचाना और आने वाली पीढ़ी को पानी की इम्पोर्टेंस को बताने का का संदेश दिया है, उनके, उनको जागरूक किया गया है। साथ ही संयुक्त राष्ट्र द्वारा इस साल जो थीम रखी गई है बीट प्लास्टिक पॉल्यूशन, उस पर ग्रामीणों को प्लास्टिक का दुरुपयोग के बारे में बताया है, प्लास्टिक को यूज़ नहीं करना उसके बारे में बताया गया है, प्लास्टिक का निस्तारण कैसे करना है उसके बारे में जागरूक किया गया है। ग्रामीण महिलाओं ने रंगोली के माध्यम से विश्व पर्यावरण का बहुत अच्छा संदेश दिया गया है दिया है और साथ में कार्यक्रम में यहाँ पे वार्ड पंच मौजूद थी, ग्राम, ग्रामीण महिलाएँ, किशोरियाँ और आंगनबाड़ी कार्यकर्ता मौजूद।
गहलोत सरकार अपनी फ्लैगशिप योजनाओं को लेकर कोई कोताही बरतने के मूड में नहीं है। इस योजनाओं का लाभ देने के लिए लगाए गए राहत शिविरों की भी पूरी मॉनिटरिंग की जा रही है। ग्राम पंचायत बड़गांव में आयोजित दो दिवसीय शिविर के दूसरे दिन देहात जिला कांग्रेस कमेटी उदयपुर जिलाध्यक्ष लाल सिंह झाला पहुँचे।
मंगलवार को बड़गांव राहत शिविर में पहुंचकर झाला ने महँगाई राहत कैंप में अधिकारियों से फीडबैक लिया व लाभार्थियों से बात भी की। शिविर में पहुँचने पर झाला का सरपंच संजय शर्मा ने मेवाड़ी पगड़ी पहनाकर स्वागत किया। इस अवसर पर लाल सिंह झाला ने कहा कि राजस्थान सरकार की योजनाओं का लाभ हर पात्र व्यक्ति को जरूर मिलना चाहिए। उन्होंने कहा, बेलगाम हुई मोदी सरकार ने आम जनता को कमर तोड़ महँगाई में झोंक दिया है। सरकार के इस अभियान से गरीब जनता को राहत पहुँचाने के लिए कृत संकल्प है। उन्होंने कहा, मुख्यमंत्री ने हमारे लिए ऐसे समय इन योजनाओं को शुरू किया है जब पूरा देश महँगाई से त्रस्त है। आमजन को राहत प्रदान करने के लिए सरकार ने यह कार्यक्रम चलाया है। इसके लिए मुख्यमंत्री का जितना आभार व्यक्त किया जाए कम है। शिविर में निर्भय सिंह परमार को पाँच योजनाओं के गारंटी कार्ड सौंप कर बधाई दी। इस दौरान शिविर में उपस्थित ग्रामवासियों को मुख्यमंत्री निशुल्क अन्नपूर्णा फूड पैकेट, मुख्यमंत्री निशुल्क बिजली योजना, घरेलू मुख्यमंत्री निशुल्क बिजली योजना, कृषि मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना, मुख्यमंत्री चिरंजीवी दुर्घटना बीमा योजना, Indira Gandhi gas cylinder subsidy योजना, मनरेगा, सामाजिक सुरक्षा पेंशन, मुख्यमंत्री कामधेनु बीमा योजना के बारे में बताया। इस दौरान कार्यक्रम में विशिष्ट अतिथि ब्लॉक कांग्रेस अध्यक्ष भुवनेश व्यास, सरपंच संजय शर्मा, उपसरपंच मीनाक्षी सुथार, देहात कांग्रेस प्रवक्ता टीटू सुथार, पूर्व सरपंच जमनालाल शर्मा, वार्ड पंच चंद्रशेखर श्रीमाली, नरेंद्र गुहिल, प्रेमशंकर सुथार, गणपत शर्मा, युवा नेता खुशवंत शर्मा, सत्तू त्रिवेदी, ललित सुथार, खूबीलाल व्यास एवं ग्राम पंचायत के वार्ड पंचगण सहित सभी विभागों के अधिकारी उपस्थित रहे। चलते चलते फिर नजर डालते हैं आज की टॉप हेडलाइंस पर।
हेडलाइन के प्रायोजक हैं अलख नयन मंदिर, दक्षिणी राजस्थान का पहला फुली एक्रेडिटेड नेत्र चिकित्सालय, Alakh Nayan eye hospital, Alakh hills, Pratap Nagar extension, airport road, Udaipur.
कश्मीर से छुट्टियाँ मनाकर घर लौट रहे पर्यटकों की कार का एक्सीडेंट, दो की मौत, पाँच घायल। चोरों ने फिर बनाया मंदिर को निशाना, चांदी का छत्र और नकदी लेकर हुए फरार। और नाबालिग छात्राओं से दुष्कर्म का आरोपी हेडमास्टर दो दिन के रिमांड पर, आरोपी ने पुलिस पूछताछ में किए चौंकाने वाले कई खुलासे। अपने स्मार्टफोन पर प्रदेश भर की खबरों से अपडेट रहने के लिए आज ही हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएँ।
फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही। अब दीजिए इजाजत माधुरी को। आप बने रहिए न्यूज़ 91 के साथ। नमस्कार।
टी टाइम बुलेटिन के प्रायोजक हैं Guru Nanak public school Sabha, Guru Nanak girls PG college, Guru Nanak public senior secondary school, Hiran Magri sector चार और Guru Nanak public senior secondary school, Shastri circle, Udaipur. ये है चैनल 91 प्लस नेटवर्क और आप देख रहे हैं न्यूज़ 91। न्यूज़ 91, आवाज हम सबकी।